नमस्कार साथियों स्वागत है आप सभी का अभिप्षा की पूरी टीम की तरफ से मैं हूँ अभिनवत शांचो पांडे और हमारी चर्चा का क्या विशा है हम लोगों ने बाते चालू की थी कच्छा बार्वी के लिए एक्जाम सेरिस मिशन 2023 मैं बहुत तकी पढ़ाता हूँ और मेरा नाम अभिनवत शांचो पांडे है लेकिन अगर आप बार्वी बोर्ड या दस्वी बोर्ड में हैं और किसी भी विशाइक में जो है आपको समस्य हो रही हैं तो आपकी पूरी तैयारी की जम्मेदारी हमारी है और अभीशा की अप्लिकेशन में जो है आपको हमारे सारे सारे वीडियो मिलेंगे और इसके अलावा आपको यहां पर मिलेंगे माइंड मैप शॉर्ट नोट्स और स्पेशल कंटेंट तो यदि आप लोगों हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल सब्सक्राइब करें और अगर आप हमारे अप्लिकेशन में आएंगे तो आपको एडिशनल बेनिफिट्स मिल सकते हैं आईए हम लोगों ने क्या क्या बाते की थी हम लोगों ने ऑस्टेट के प्रमे के ब वारा से हम अपने दाया हाथ आगे करेंगे हम इस प्रकार से तार को पकड़ेंगे के चुम्बकी मतलब जो विदुद्धारा की दिसा है वह उठे के अनुरूप हो और उसके बाद में हम जब उंगलियां बंद करने लगते हैं तो हमको चुम्बकी छेतर दिखाई देता है हम यहां देख रहे हैं कि चुम्बकी छेतर अंदर की ओर जाता हुआ नजर आ रहा है चुम्बकी छेतर निकालने के लिए जब हम धारा से चुम्बकी छेतर उत्पन करते हैं तो किस दिसा में चुम्बकी छेतर बनेगा दाय हाथ के नियम से निकाला जाता है आप मेंसे बह पर चुम्ब की छेत्र की दिशा देखे अगर मैं यहां धारा की दिशा देखे अंदर जा रही है यहां धारा की दिशा देखे अंदर जा रही है ऐसा करने से अंदर जा रही है मतलब यहां पर कुल मिलाके चुम्ब की छेत्र बाहर से अंदर की और इस पकार से जाता हुआ द तो चीज़ें हमको समझ में नहीं आ रही है तो इसका उपाई यही है कि भाई आप बोर्ड देख लिए और इस बोर्ड में जो है हम लोगों ने ये माना Y अक्ष ये माना X अक्ष और ये X अक्ष में एक बिंदू P है लेकिन हमारा लूप कैसा नजर आ रहा है तो हमारा लूप कैसा नजर आ रहा है ये जानने के लिए हम लोगों ने ये देखिए ये आप मान लेजे कि इसके चारो और तार लगा हुआ है और ये हमारा लूप है इसमें धारा प्रवाहित हो रही है तो ये लूप हम इस पकार से यहां पर उस्थित कर देंगे ताकि जो है हम इसकी बीच से निकलने वाले अक्ष से अक्षे इस्थिती में चुम्बकी छेतर की तीब्वता निकाल सकें तो अगर आपको ये बात समझ में आई तो फिर आगे बढ़ते हैं हमको लूप भी समझ में आगया और लूप कहां बना हुआ है लूप बना हुआ है य जड के प्लेन में अब यहां पर कुछ नामांकरन कर लेते हैं यह हमारी जो दूरी है इसका नाम है क्या है भाईया इसका नाम है यह हमारी जो दूरी है इसका नाम है एक्स यहां जो त्रिजिय दूरी है मतलब इसके लूप के केंदर से जो दूरी है इसका नाम है Y लेकिन क्या इन चीजों का फरक पड़ता है नहीं पड़ता है तो हमको कौन सी दूरी निकाननी पड़ेगी यह जो बिंदू है यहां से हम एक सीधी रेखा खिचेंगे और यह दूरी हो जाएगी अब जब हमको यहां तक बाते समझ में आ गई है तो हम क्या देखेंगे भई आर बराबर तो पैथागुरूस का प्रमे लगाएंगे और यहां पर हो जाएगा आर का वर्ग बराबर एक्स का वर्ग धान वाई का वर्ग यह बात तो सहीँ है और क्या जानकारी निकल सकती है यहां पर एंगल होगा थीटा तो यह जो एंगल थीटा होगा तो अब यहां पर हम एक लंबोवत ले लेते हैं ही अच्छा अब यहां विन्दु पी पर हम कि च्भरता निकालना चाह रहे हैं हम लोगोंने माल लिया कि यहां पर विद्धु धारा इस प्रवाहिथ होरी है तो यहां पर एसा दिखाई दे रहा है मतलब यहां पर Lumbovat इस दिसा में कि क्छेतर नजर आएगा उसी प्रकार से अगर आप नीचे वाली स्थिती में जब यहां पर भारा प्रवाहित हो रही है तो मैंने यहां से निकलते हुए तार को किस प्रकार से पकड़ा ऐसे पकड़ा और ऐसे पकड़ने से मुझे इस बिंदू पर चुमबकी छेतर जो है कैसे नजर आएगा इस बिंदू पर चुम्बकी छेत्र, इस सरेखा के लंबवत ऐसे नजर आएगा, अब इन दोनों चीजों को देखने के बाद में आपको चुम्बकी छेत्र जब नजर आ गया है, कि ये नभेयंस का कॉंड बना रहा है, इधर से भी और इधर से भी, ठीक है, तो अब जो है, अब हम यहां पर क्या करेंगे, कि इनके अव्यव को विभगत कर लेंगे, कैसे विभखत होंगे, भ्या, तो हम जो है दोबारा से चित्र बनाते हैं, ताकि आपको समझने में आसानी हो, यहां हम लोगों ने धरा को इस हमने दोब्वयव कि किया और यह बन गया हमारा की छेटर डी ऴी ठीक है और इसके 2500 निकल सकते हैं तो तो हम सहब निकाल लें पहला मत अहले है है यह वाला और दूसरा आगय है यह यह आपर देखें कि यह थीटा है 具 हम को थीटा नजर आएगा हाँ अब यह थीटा है तो यह हो जाएगा db cos theta भाई यह db है तो इसका जो है cos component धरा जाएगा और यह हो जाएगा db sin theta और अब आप देखेंगे कि db cos theta और db sin theta में जब हम जो है इस बिंदू के लिए निकालेंगे तब यहाँ पर भी है फिर से हमको जो है यहाँ पर db cos theta औ यहाँ पर db sin theta मिलेगा और यह cos component एक दूसरे को क्या कर सकते हैं cancel कर सकते हैं तो cos component खतम हो जाएगे और हमको कुल मिला के चुम्बकी छेत्र क्या मिलेगा db sin theta मिलेगा तो हमको चुम्बकी छेत्र के लिए पता चल गया कि भाई डीवी का जो है चुम्बकी छेत्र db dl और sin theta ideal sin theta और divided by r का वर्ग ठीक है अब यहाँ पर sin theta की बात करेंगे देखिए अगर आप जो है ध्यान से देखेंगे तो आपको जो है यहाँ पर जो है यहाँ sin theta कैसे दिखाई देता है देखिए sin theta निकालने के लिए sin theta बराबर लंब बटे आधार लंब क्या है यहाँ पर तो लंब है y और आधार क्या है आधार है x तो sin theta बराबर लंब बटे आधार यह हो जाता है अब यह जो है अगर आप जो है ध्यान देंगे नहीं, sinθeten लंबटे करण होता है BHAIYA ऐसे कैसे गलती कर बैठे ठीक है, y और यहां पर बटा R हो जाता है तो sinθeten और बरबर y बटा R और यह जानकारी हम जो है कहां डालेंगे यहां डाल देंगे तो db का जो है value क्या हो जाएगी db बराबर mu 0 by 4 pi और यहां हो जाएगा आई डी एल और साइन थीटा की बजाए हम लिख देंगे वाई बटा आर का वाई बटा आर ठीक है और यहां जो है आर का वर्ग अब यह जो है किसकी वैली हो गई यह वैल्यू हो गई एक छोटे से हिस्से का जो चुम्ब की छेत्र निकल रहा है लेकिन हमको यहां पर जो है कुल चुम्ब की छेत्र कुल चुम्ब की छेत्र जो है निकालना है बी नेट निकालना है तो यह बी नेट जो है किसके बराबर होगा हम इंटिग्रेशन करेंगे किसका डी बी और उसके बाद में साइन थीटा की अब यह फिर से साइन थीटा कहां से आ तो एक दूसरे को कैंसल कर रहा है कि वो भी सिर्फ एक बिंदू या दो बिंदू की बात नहीं है हम समा कलन करेंगे पूरे रिंग के लिए तो इस तरीके से हमको डीबी साइंठीटे का समा कलन मिलेगा और यही जानकारी हम लोगों ने यहां डाल दी तो अब जो है हमको यहा डाल थैगा से मिजीड़ो बाइफ पाई और यहां हो जाएगा आई डी अल बटा और का वरग और यहां हो जाएगा यहां हो जाएगा sin theta ठीक है तो यह हम लोग को करने के बाद में अब आप बताईए कि यहाँ पर हम समा कलन किसका करने वाले हैं तो हम यहाँ पर समा कलन करने वाले हैं अच्छा यह वाला sin theta के लिए भी हम लोग y by r लगा सकते हैं चलिए उसको बाद में देखेंगे अब हम यहाँ पर जो है बाकी सारे के सारे जो है क्या है बाकी सारे के सारे constant है सिर्फ एक variable है और वो variable क्या है यह dl जो है यह एक चर है तो इसको अंदर रखके बाहर साब निकाल देंगे और इसका जो है जब हम करेंगे तो हमको यहाँ पर क्या मिलेगा यहाँ पर हमको मिलने वाला है mu 0 by 4 pi और यहाँ हो जाएगा i और y बटा r की घार 3 और यहाँ पर sin theta और integration में deal हो जाएगा तो इसको यह किसकी value है भीया यह b की value है तो b का मान क्या हो जाएगा mu 0 by 4 pi और यहाँ पर i y by r cube और यहाँ पर 2 pi y हो जाएगा क्या हो जाएगा भई यहाँ पर 2 pi r होता है और हम लोगों ने क्या देखा है हम लोगों देखा है कि r की बजाए जो है यह वाली लंबाई जो त्रिज्या है उसको हम लोगों ने y लिया है तो यहां पर हो जाएगा 2 pi y ठीक है अब यहां पर एक और चीज जो दिखने वाली चीज है और यहां पर sin theta को रहने दो तो यह जो y है यह दे y है और यहां पर देखो pi y तो हमको पता है कि pi r का work क्या होता है pi r का work होता है 6 तरफल तो pi y का work बराबर 6 तरफल area यह हम लोगों ने देख लिया और इससे हमको क्या दिखाई देता है b का मान पता चलता है mu naught by 4 pi और उसके बाद में जो है हो जाता है 2i 2i और यह a हो गया ठीक है और इसके बाद में divided by r का घन और यहां sin theta अब देखेए एक और महत्वपूर्ण बात में आपको बताता हूँ और वो यह है जो हम लोगों ने पहले भी देखा हुआ है और यह है कि आपको समझ में आ रहा होगा एन आई ए यह क्या होता है एन आई ए यह होता है यह क्यों को यह क्या होता है इन आई ए यह दिए इस लूप में एक ही चकर होने की बजाए वैह एन कर होते हम यहां पर biting लगा सकते थे और इस से से हमको क्या मिला बी का मान मिला म्यू जीरो बाइ फोर पाई और यहां पर हो जाएगा टू और यह आई ए एन के साथ में मिलके पी एम और डिवाइड़ बाइ आर का गहन और यहां पर साइन थीटा तो इस तरीके से जो है हमको क्या मिलता है इस तरीके से हमको कुल मिला के विदुत द्विधरो के लिए हम लोगों को जो चुम्ब की चैतर की तिवता मिली थी वो थी 2P बटा आर का घाति इसी प्रकार से आपको यहां पर भी 2PM बटा आर के घात पीन और यहां से आपको समझ में आएगा कि अगर आप लोगों ने स्थिर वैदुती की तैयारी जो है अच्छा चीकी थी तो आपको बहुत सारे ऐसे कंसेप्ट मिलने वाले हैं जो आपको चुम्ब का तुम्हें भी उप्योग में आ सकते हैं या उस कंसेप्ट से मिलते जुलते हैं इसी तरीके की और भी important चीज़ें हम लगातार सीखते रहें के जुड़ें हमारे साथ में हमारा चैनल सब्सक्राइब करके मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद